सबी बाईयों को नमस्कार, सबी का स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल यादव डेरी फार्म पे रेगुलर रूटीन से अच्छे पसू दिखाने के परियास में वो चाहे साधारण किसान हो या व्यापारिक वरग के हमारे पसू पालक बाई जो रूटीन से अच्छे अच्छे पसू कैमरे के सामने लेके आ रहे हैं उसी परियास में आज हम लेके आ रहे हैं काफी पसू पालकों की डिमांड रहती है HF दुनिया की सबसे ज़्यादा दूद देने वाली नसल तो आज की वीडियो हम लेके आ रहे हैं एक साधान किसान के यहां से मेहंदरगट डिस्टिक हरियाना से और सबसे पहले जिस पसूपालक के पास यह गाय हैं उनसे मिलवाते हैं और इस गाय के बारे में डिटेल से जानेंगे क्योंकि इस टाइम पे हर कोई पसूपालक चाहता है कि दूद की सोटेज चलती है और अभी HF की जो डिमांड है वो सबसे ज़ादा रहती है तो जो ओनर है उनसे मिलवाते हैं बाद में गाय के बारे में भी डिटेल से बताएंगे वीडियो को लाश्ट तक देखें नमस्कार जी अपना सुब नाम क्या है गाउं बडफ है तो तैसिल कनीना कनीना से तकरीवन कितनी दूर पढ़ता है यह पांच किलोमेटर पढ़ता है अच्छा टाइम कंपलीट हो चुका है तो आप पिछली बार आप ही के पास थी कितना दूर निकाला था इसने 45 लीटर दूर निकाला है 45 लीटर दूर तो वैसे आमोमन इस बार किस दूर क्यों मीद कर रहे है आप 50 लीटर दूर एक बार खोलना इसको तीसरी बार बच्चा देगी टाइम जो इसका है वो कंपलीट हो चुका है काफी बड़े अडर की काफी टाइम पहले एक वीडियो हमारे चैनल पे आई थी जो काफी पसंद की थी और बात करें अच्छे पसू काफी कम आ पाते हैं कैमरे के सामने क्योंकि नॉर्मल पसंद की वीडियो कवरेज भी हम करते हैं तो ये तीसरे ब्यात की एच्छप आप देख पा रहे हैं काफी बड़ा अडर है आगे नाभी से लेके और आप देख सकते हैं गा के हाफ साइज में आप अडर को देख पा रहे हैं मिल्किंग है इनकी ज़्यादा तर मशीन से होती है तो कोई एक या दो गाये रखने वाड़ा है जो डेरी में वो मशीन नहीं लेके आप पाता तो एक चीज देखी जाती है कि मिल्किंग हम हाथ से कर सकते हैं जो इसकी अडर की क्वालेटी है थनों की बहुत ही शांदार ये देखिए बिल्कुल मुठी आकार के थन जो अडर में आप नसे देख पार हैं जो एक अच्छे दूद वाड़े पसू में मिलती है कि एक अच्छी पैचान होती है दुदारू एच्छे होगी उसमें नसे आपको काफी जादा देखने को मिलेंगी 45-50 किलो दूद बहुत होता है और एक वो भी साधारन किसान के याँ पे कहीं हाई टेक डेरी फार्म में होती वहाँ पे साइलेज वगेरा काफी विवस्ताएं हो जाती है लेकिन एक आप किसान उतनी विवस्ताएं नहीं कर पाता फिर भी 25 किलो दूद दिया है और इस बार बाई का कहना है कि 50 किलो दूद निकाल देगी बिल्कुल छोटे कान क्योंकि जो एक चफ की प्योर्टी को दरसाते हैं ज्यादा तर एक आपको मेंदरगट डिस्टिक में कनीना के आसपास के गाउं है यहां देखने को मिलेगी बार-बार काफी वीडियो जहां से आती है तो जी यह विक्री के लिए है अभी फिलाल इसको आप मान के चलिए क्या क्या दे रहे हो खाने में जैसे एक चप में गी या तेल वगएर नहीं देते हैं वह कंप्लीट कर दिया जी इसका अच्छा तो इनकी अभी मान के चलो यह बच्चा देगी उसके बाद ही बेचेंगे या पहले भी सेल कर देंगे अच्छा बेजने की विवस्ता कहां तक आपकी इसको अगर कोई खरी अच्छा आप यहां से सेल कर सकते हो कोई लेना चाहता है वह यहां से खुद आके लेके जाए जी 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 तो एक बार अपना संपर्ग नंबर बताएं तो बाई साब का जो मोबाइल नंबर हो रेगुलर चल रहा है एक यह दो दो गाय समय समय पर सैल भी कर देते हैं लेकिन उत्तम दरजे का पसू रखते हैं ऐसी गाय आपको साइद काफी कम देखने में मिलेगी तकरीबन एक से डेड़ साल पहले हमारे चैनल पे एक वीडिय आई थी उसके बाद यही गाय ऐसी है जो काफी पसंद भी आई है और वीडियो कवरेज जो भाई देख रहे होंगे वो भी फुल इंजोई इस वीडियो से कर सकते हैं तो लगातार लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और इ बारे में क्या करना चाहेंगे वाई तो जी घ्राक्षा में आएगा पास में बैठ के करेंगे अच्छा मोक्के का ही होगा अपना अपना तो इनका जो रेट के लिए जो भी भाई खरीत देगा वो इनसे आके यहां पर संपरक कर सकता है क्योंकि बच्चा देने से पहले रे झाल झाल